हाँ जी बच्चों तो हम कर रहे हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल्स और जैसे कि आज फर्स्ट क्लास है तो मैं आपको पहले प्रॉपर्टीज़ दिखा देता हूँ सारी, अपनी एन में ही है एन में ही है, सात प्रॉपर्टीज़ हैं, जिसमें इसको तो हम ज़ीरोथ प्रॉपर्टी कहते हैं। क्या है ये प्रॉपर्टी देखिए, इस प्रॉपर्टी में कहा है कि कोई भी फंक्शन है और उसमें वेरिएबल है इधर एक्स और टी और वाई और एनीथिंग और उसकी लिमिट सेम है तो उसका आंसर हमेशा सेम आएगा। तो इसका मतलब ये है कि सपोज़ कीजिए मैंने आपसे कहा कि इंटीग्रेट करिए साइन एक्स का, इंटीग्रेट कीजिए साइन एक्स का, और इसमें मैंने कोई लिमिट्स रख दी यहाँ पर, let us say zero to pi by two. तो अब चाहे मैं यहाँ x की जगह कोई भी वेरिएबल लिख दूँ, उससे आंसर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो मैं x की जगह अगर यहाँ पर y लिख देता हूँ या t लिख देता हूँ या कुछ भी लिख देता हूँ तो उससे मेरे आंसर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आंसर सेम ही रहेगा। ये हमारी पहली प्रॉपर्टी कहती है, ठीक है। तो x हो, y हो, t हो, u हो, v हो, कुछ भी कोई भी वेरिएबल हो, फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर फंक्शन सेम है तो और लिमिट सेम है तो उस केस में। ये हमारी पहली प्रॉपर्टी है। दूसरी प्रॉपर्टी ये कहती है कि आप, आपकी जो ये लिमिट्स होती हैं, ये लोअर लिमिट और ये अपर लिमिट, अगर आप चाहें तो आप अपर लिमिट को नीचे और लोअर लिमिट को ऊपर लिख सकते हैं, पर ऐसा करने से जो आपका आंसर आता है उसका साइन चेंज हो जाता है। तो ये भी आपको याद रखना है कि अगर आप लोअर लिमिट को ऊपर और अपर लिमिट को नीचे लिखना चाहते हैं, आपको ये करना अलाउ है, और यहाँ पे साइन जो है आ, आपका चेंज हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। दूसरी बात इसी प्रॉपर्टी में कही गई है कि अगर ए से लेकर ए तक ही किसी फंक्शन का इंटीग्रेशन करना है तो उसका आंसर ज़ीरो आता है, ठीक है। तो ए से ए तक किसी भी फंक्शन का इंटीग्रेशन करना है, डिफाइंड फंक्शन का, तो उसका आंसर हमेशा ज़ीरो ही आता है। आगे प्रॉपर्टी टू, प्रॉपर्टी टू में कहा जा रहा है कि अगर आपको किसी फंक्शन का ए से लेकर बी तक इंटीग्रेशन करना है और सी कोई नंबर है ए और बी के बीच में, सी कोई नंबर है ए और बी के बीच में, तो आप ए से बी लिखने की जगह उसको टुकड़ों में तोड़ सकते हैं, ए से सी और सी से बी कर सकते हैं। तो ए से बी इंटीग्रेशन की जगह हम लिख सकते हैं ए से सी फंक्शन का इंटीग्रेशन प्लस सी से बी फंक्शन का इंटीग्रेशन, जहां सी ए और बी के बीच में आने वाला कोई नंबर था, ठीक है। तो इसका इस्तेमाल ज़्यादातर मॉडुलस बेस्ड क्वेश्चंस में होता है, जहाँ पर मॉडुलस का इंटीग्रेशन करना है आपको, लेट से एक्स माइनस टू मॉडुलस का इंटीग्रेशन करना है आपको ज़ीरो से लेकर फोर तक। तो ऐसे केसेस में आप क्या करते हैं कि जो आपकी लिमिट है उसको ब्रेक कर देते हैं तो इसको ज़ीरो से टू और टू से फोर तक इंटीग्रेट किया जाएगा, उसको अभी हम डिटेल में समझा देंगे। फ़िलहाल प्रॉपर्टी ये है कि ज़ीरो से चार के बीच में जितने भी नंबर आ रहे हैं, एक, दो, तीन, चार तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं करने को ज़ीरो से एक तक पहले फ़ंक्शन का इंटीग्रेशन और फिर एक से लेकर चार तक का इंटीग्रेशन, पर उससे इसका आंसर आएगा नहीं। ज़ीरो से लेकर दो तक का इंटीग्रेशन, दो से लेकर चार तक का इंटीग्रेशन वो भी कर सकते हैं, उससे इसका आंसर आ जाएगा। या ज़ीरो से लेकर तीन तक का इंटीग्रेशन और तीन से लेकर चार तक का इंटीग्रेशन वो भी करना संभव है। तो ये आ, मतलब जो ये ब्रेक हम कर रहे हैं उसमें टू ही हमने क्यों लिया वो आपको क्वेश्चन में समझाया जाएगा। वैसे तो आपको यहीं से दिख रहा होगा कि मॉडुलस एक्स माइनस टू को ज़ीरो के इक्वल रखने पे एक्स टू आएगा, इसलिए टू लिया, पर उसका जो डिटेल्ड लॉजिक है वो क्वेश्चन में समझाया जाएगा। पर लगेगा कहाँ ये वाला property? Mostly in modulus questions ये प्रॉपर्टी लगेगी। तो ये हमारी प्रॉपर्टी टू है। इनकी नंबरिंग फ़िलहाल याद रखिए क्योंकि मैं रिफ़र करूँगा कि उस प्रॉपर्टी के बेस पे इसको किया गया है, ठीक है। पर पेपर में जब करेंगे तो प्रॉपर्टी नंबर नहीं लिखते हैं, पूरी प्रॉपर्टी लिखकर बताते हैं कि हमने ये प्रॉपर्टी लगाई है। तो आगे बढ़ते हैं, प्रॉपर्टी थ्री पर आते हैं। प्रॉपर्टी थ्री कहती है कि अगर ए से लेकर बी तक किसी भी फ़ंक्शन का इंटीग्रेशन कर रहे हैं, ए से लेकर बी तक किसी भी फ़ंक्शन का इंटीग्रेशन कर रहे हैं, तो आप जो x है उस x की जगह आप लिख सकते हैं lower limit plus upper limit minus x, a plus b minus x. तो इसका प्रूफ भी है बाकायदा, पर प्रूफ में आज हमारा ध्यान नहीं, आज हमारा ध्यान प्रॉपर्टी मेमोराइज करने में और उनका यूज़ करने में, ठीक है। तो ए से लेकर बी तक किसी भी फ़ंक्शन का आपको इंटीग्रेशन करना है तो जहाँ पर x है उस x की जगह आप इन दोनों का सम लिखिए और उसमें से माइनस कर दीजिए x, तो आपको ये मिल जाएगा f a plus b minus x. तो जब भी हम प्रॉपर्टी पढ़ाते हैं, चाहे आपने डेफिनेट में पढ़ी थी प्रॉपर्टीज़ और चाहे इसमें पढ़ी हैं, अब उसमें तो हट गया वो कोर्स से इस साल, पर प्रॉपर्टी सिखाने पे हम हमेशा ऐसा कहते हैं कि ऐसा हम कर सकते हैं, ऐसा हम हमेशा करेंगे वो नहीं बोलते हैं, ऐसा हम कर सकते हैं। और कब कर सकते हैं? जब उससे आपको कोई बेनिफिट मिल रहा हो क्वेश्चन को सॉल्व करने में, तब कर सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं कभी भी आपको ऐसा मिल जाए और आपको हमेशा ये प्रॉपर्टी लगानी, ऐसा नहीं होता। आप कर सकते हैं ऐसा जब आपको ऐसा करने से बेनिफिट मिल रहा हो। ऐसे एक दो क्वेश्चन मैं आपको दिखाऊँगा जिनमें आपको ये करने से ही सॉल्व होगा वो क्वेश्चन। अब प्रॉपर्टी नंबर फोर है और प्रॉपर्टी कहती है कि अगर ज़ीरो से लेकर ए तक फ़ंक्शन का इंटीग्रेशन है, ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली प्रॉपर्टी रहेगी, तो इस x की जगह आप लिख सकते हैं a minus x.
और अगर आपने प्रॉपर्टी थ्री सीख ली है तो एक्चुअली प्रॉपर्टी थ्री का ही एक पर्टिकुलर केस है, क्योंकि नीचे आपका ज़ीरो आ गया। तो मैंने क्या कहा, जहाँ x है वहाँ इन दोनों का सम माइनस एक्स लिखना है। आ, जैसे यहाँ पे सिखाया आपको a plus b minus x लिखना है, तो यहाँ पर ज़ीरो प्लस ए तो ए ही हो जाएगा और फिर माइनस एक्स। तो बेसिकली ये जो प्रॉपर्टी फोर है वो प्रॉपर्टी थ्री का ही एक पर्टिकुलर केस है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने की वजह से अलग से समझाया गया है, वरना इसको समझाया नहीं जाता अलग से। इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस में ये अप्लाई होता है। और अब आते हैं प्रॉपर्टी नंबर फाइव पर, और प्रॉपर्टी फाइव क्या कहती है। वैसे प्रॉपर्टी फाइव का उतना यूज़ होना नहीं है, इसलिए मैं इसको अभी स्किप करूँगा, ठीक है। इसकी जगह मैं आपको प्रॉपर्टी सिक्स करा देता हूँ, जब उसका यूज़ आएगा तो मैं उसको भी आपको समझाऊंगा। वैसे प्रॉपर्टी सिक्स जो है वो बहुत ही काम आने वाली प्रॉपर्टी है। इसमें क्या है कि इंटीग्रेशन हो रहा है ज़ीरो से लेकर टू ए तक, ठीक है, ज़ीरो से लेकर टू ए तक इंटीग्रेशन हो रहा है, और ज़ीरो से लेकर टू ए तक किसी भी फंक्शन का इंटीग्रेशन हो तो उसका आंसर या तो होगा twice of zero to a function, या तो उसका आंसर होगा twice of zero to a function, और या तो उसका आंसर होगा ज़ीरो। तो कुछ बच्चे इसको ऐसे भी याद करते हैं कि जो ये ये वाला टू था ये यहाँ से हट जाता है और वो टू यहाँ पे लिखते हैं, ऐसे भी याद करते हैं कुछ बच्चे, ठीक है। तो आपको क्या याद रखना है, जो अपर लिमिट है वो आधी हो जाती है और आगे टू आ जाता है। तो ज़ीरो से two a function d x बराबर होगा twice of zero to a function d x अगर अगर function two a minus x function के बराबर हो। तो मैं इसका एक अभी एग्जाम्पल भी दूंगा। और यही चीज़ ज़ीरो के बराबर होगी अगर function two a minus x minus function के बराबर हो। तो इसका एक अच्छा सा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। सपोज कीजिए मैंने कहा आपको कि ज़ीरो से लेकर पाई का इंटीग्रेशन, पाई तक का इंटीग्रेशन करना है साइन एक्स का, तो साइन एक्स यहाँ पर फंक्शन है, ठीक है। तो हमने क्या आपको सिखाया है कि फंक्शन में two a minus x put करो, इस केस में जो टू ए है वो पाई है, राइट। तो मैं x की जगह अगर टू ए, टू ए इस केस में क्या है, पाई है, अपर लिमिट टू ए है, तो x की जगह टू ए माइनस एक्स लिख देता हूँ, यानी कि पाई माइनस एक्स लिख देता हूँ। तो साइन पाई माइनस एक्स बराबर आ जाएगा साइन एक्स के। साइन पाई माइनस एक्स होता ही साइन एक्स है, सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है इसलिए। तो तो अगर ये function two a minus x function के बराबर आ जाए तो हम क्या करते हैं? प्रॉपर्टी ने क्या सिखाया है? तो हम करते ये हैं कि टू आगे लिख देते हैं और जो अपर लिमिट है, जो इस केस में ऐसे रिप्रेजेंट किया है कि अपर लिमिट टू ए है तो वो ए हो जाती है, यानी आधी हो जाती है। तो इस केस में जो अपर लिमिट पाई है वो आधी हो जाएगी और आधी होके वो रह जाएगी पाई बाय टू। तो ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर टू इंटू कुछ ही लिखा हो, यहाँ पे कोई भी लिमिट है उसको आप टू ए कहेंगे और जब आधा करेंगे तो सिंपली टू से डिवाइड कर सकते हैं। तो ये इसके बराबर है। तो ये हम, हमारा इस प्रॉपर्टी का मतलब है कि अगर ये कंडीशन है तो आप इस लिमिट को आधा कर देंगे और टू आगे लिख देंगे। अब इसका यूज़ कहाँ होगा वो तो आप क्वेश्चन में देखेंगे ही। अगर मैं यहीं पर आपको सिखाऊं, अगर यहाँ साइन एक्स की जगह कॉस एक्स ले लिया जाए तो क्या होगा? तो अगर यहाँ पर कॉस एक्स होता तो क्या होता? तो कॉस पाई माइनस एक्स बराबर होता है माइनस कॉस एक्स के, क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है तो ये माइनस कॉस एक्स के बराबर है। और अगर ऐसा नेगेटिव साइन आ जाए तो फिर इसका आंसर ज़ीरो होता है, यानी zero to pi cos x का जो इंटीग्रेशन है वो ज़ीरो हो जाएगा। ये देख लीजिए, फंक्शन में टू ए माइनस एक्स लिखने पे अगर माइनस एफ एक्स आ रहा है तो इंटीग्रेशन का जो आंसर है वो ज़ीरो आ जाता है, उसको सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं है, प्रॉपर्टी लगा के आप आंसर ज़ीरो लिख सकते हैं। तो ये इस प्रॉपर्टी का मतलब है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रॉपर्टी सेवन, ये भी बहुत ही खास प्रॉपर्टी है। अभी प्रॉपर्टी फोर, प्रॉपर्टी सिक्स और प्रॉपर्टी सेवन, इससे काफ़ी क्वेश्चंस होते हैं। तो प्रॉपर्टी सेवन कहती है कि अगर माइनस ए से लेकर ए तक का इंटीग्रेशन किया जा रहा है, माइनस ए से लेकर ए तक का इंटीग्रेशन, तो वो जो मतलब जो आपका आंसर है वो बराबर होगा twice of zero to a function. अगर जो फंक्शन है वो एक इवन फंक्शन है। इवन फंक्शन क्या होते हैं? इवन फंक्शन वो फंक्शन होते हैं जिसमें x की जगह अगर आप माइनस एक्स भी पुट कर दो, x की जगह अगर माइनस एक्स भी पुट कर दो तो भी फंक्शन पे कोई फर्क ना आए, फंक्शन वैसे का वैसा रहे, तो उनको कहते हैं इवन फंक्शन। जैसे कि एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर में अगर आप x की जगह माइनस एक्स भी पुट कर दो तो माइनस एक्स का स्क्वायर भी एक्स स्क्वायर ही बन जाएगा, तो फिर कोई फ़र्क उस पर नहीं पड़ा। ऐसे ही कॉस एक्स, कॉस एक्स एक इवन फंक्शन है, क्योंकि कॉस में आप x की जगह माइनस एक्स भी पुट कर दो तो कॉस एक्स ही बन जाएगा।
ऐसे ही सीकेंट एक्स, एक्स की पावर फोर, एक्स की पावर छः, इवन पावर्स सारी की सारी वो even. Modulus function, modulus x, आप एक्स की जगह माइनस एक्स भी पुट कर दो तब भी इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ऐसे फंक्शंस को हम इवन फंक्शन कहते हैं। तो कभी भी इवन फंक्शन है और उसमें नीचे नेगेटिव लिमिट है और वही ऊपर पॉजिटिव लिमिट है, माइनस ए से ए, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, ऐसी लिमिट है, तो उसका आंसर होगा twice of zero to a function. और फिर इसको सॉल्व करना पड़ेगा। और अगर वो एक ऑड फंक्शन है, ऑड फंक्शन वो जिसमें x की जगह अगर आप नेगेटिव x पुट करेंगे तो पूरा फंक्शन नेगेटिव बन जाएगा। तो अगर वो एक ऑड फंक्शन है तो उसका आंसर होगा ज़ीरो। उदाहरण के लिए अगर मैं इंटीग्रेशन करता हूँ माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक, नीचे जो लिमिट है वही ऊपर रहेगी, बस आ, साइन में डिफरेंस है, नीचे नेगेटिव है ऊपर पॉजिटिव साइन है। और मैं कहता हूँ साइन क्यूब एक्स का आ, आपको इंटीग्रेशन करना है, तो साइन क्यूब एक्स एक ऑड फंक्शन है क्योंकि अगर मैं एक्स की जगह माइनस एक्स डालूँ तो नेगेटिव बाहर आ जाएगा और पूरी चीज़ नेगेटिव हो जाएगी। हाँ, अगर यहाँ साइन की पावर चार एक्स होती तो एक इवन फंक्शन होता क्योंकि माइनस साइन एक्स की पावर चार उसको पॉजिटिव बना देता। तो अभी ये ऑड फंक्शन है और ऑड फंक्शन है तो इसका आंसर डायरेक्ट डायरेक्ट ज़ीरो हो जाएगा। ये हमारी प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी नंबर सेवन। तो अगर f minus x minus f x के बराबर है तो आंसर ज़ीरो है, और f minus x अगर एफ एक्स के बराबर है तो ट्वाइस है, ट्वाइस और नीचे ज़ीरो आ जाता है ज़ीरो से, और फिर आप ऊपर प्रॉपर्टी छः से या प्रॉपर्टी सात से उसको ईजिली सॉल्व कर पाएंगे क्योंकि इन प्रॉपर्टीज़ में नीचे ज़ीरो है। तो ये इसका बेनिफिट है, ठीक है। तो ये सात प्रॉपर्टीज़ हैं और मैं बार बार इन्हीं को रेफरेंस, इन्हीं का रेफरेंस लेकर आपको समझाऊंगा, ठीक है। ये प्रॉपर्टीज़ आपको पहला काम है मेमोराइज करना, ओके। और इसमें मैंने अभी जानबूझ के एक प्रॉपर्टी छोड़ी है क्योंकि इसका यूज़ बहुत ही कम है, जब होगा इसका यूज़ तो आपको ये प्रॉपर्टी भी बताई। अभी तो आपको बाकी की छः प्रॉपर्टीज़ याद रखनी है जो कि काफ़ी आसान है याद रखना। प्रूफ भी दिए हुए हैं, सभी प्रॉपर्टीज़ के प्रूफ नहीं दिए होंगे, कुछ के दिए होंगे, कुछ के स्किप कर दिए होंगे। तो यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, एग्जाम्पल थर्टी, और एग्जाम्पल्स करने बहुत ज़रूरी हैं। मॉडुलस वाला क्वेश्चन है, मैंने आपको पहले ही बताया मॉडुलस वाले क्वेश्चन में वो वाली प्रॉपर्टी लगानी है हमको, ए से सी, सी से बी वाली। तो करना क्या है मॉडुलस वाले क्वेश्चंस में, करना यह है कि आपको सबसे पहले जो मॉडुलस के अंदर टर्म दी गई है उसको आप रफ कॉलम में या साइड में उसको ज़ीरो के इक्वल लिख लीजिए। तो एक्स क्यूब माइनस एक्स को ज़ीरो के इक्वल लिख लेना है। एक्चुअली हम मॉडुलस का डायरेक्ट इंटीग्रेशन करना नहीं जानते, जब ये मॉडुलस साइन हटेगा तभी हम उसको इंटीग्रेट कर पाएंगे। तो ये जो किया जा रहा है वो मॉडुलस साइन को हटाने के लिए किया जा रहा है। हम देख रहे हैं कि ये फंक्शन ज़ीरो कब होता है, ये हम जानना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ से x कॉमन लिया क्योंकि मॉडुलस फंक्शन की हमको साइन ठीक करना है, अभी वो समझा देंगे आपको। X कॉमन लिया और ये हो गया ऐसा, और यहाँ से आपकी पहले x की वैल्यू आ जाएगी ज़ीरो, और x स्क्वायर माइनस वन को जब आप ज़ीरो के इक्वल रखोगे तो x स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी वन, और x स्क्वायर की वैल्यू वन आ गई तो x की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस वन, तो माइनस वन भी हो सकती है प्लस वन भी हो सकती है, ये ये सब कुछ पॉसिबल है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि x बराबर ज़ीरो पर ये फंक्शन ज़ीरो हो जाएगा, x बराबर माइनस वन पर भी ये फंक्शन ज़ीरो हो जाएगा और x बराबर वन पर भी ये फंक्शन ज़ीरो हो जाएगा। तो इन जगहों पर ये फंक्शन ज़ीरो है, पर इनके बीच में जो इंटरवल्स हैं वहाँ पर फंक्शन के क्या साइन है वो हमको चेक करना है। तो वैसे तो आपका जो इंटीग्रेशन है वो कहाँ से कहाँ तक होना है आपको दिख ही रहा है। आपको इंटीग्रेट, मैंने रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाया था वो सर्कुलर बन गया, तो आप ठीक कर लेना खुद से। माइनस वन से टू तक इंटीग्रेशन हो रहा है, एक बार मैं चेक कर लूँ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो माइनस वन से टू तक आपको इंटीग्रेशन करना है, उसके बीच में आपको एक ये पॉइंट मिला है ज़ीरो, जो कि ऑब्वियसली माइनस वन से एक स्टेप ऊपर है, और फिर माइनस वन मिला है, माइनस वन तो यही पॉइंट है तो वो तो यहाँ ड्रॉ नहीं करना। फिर आपको वन मिला है तो वन आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है, ठीक है। तो जैसे ही आपको ये पॉइंट्स मिल जाते हैं जिन पॉइंट्स पे फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो थी, तो उन पॉइंट्स को आपको यहाँ पे मार्क कर लेना है। मार्क कर दिया हमने पॉइंट्स को। इसके बाद हम इस फंक्शन की वैल्यू देखेंगे इन इंटरवल्स में कि इस फंक्शन की value x cube minus x की वैल्यू कहाँ पे नेगेटिव और कहाँ पे पॉजिटिव होगी। तो देख लेते हैं, आप माइनस वन से ज़ीरो के बीच में कोई एक्स लीजिए, मन में अज्यूम कर लीजिए माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव। जब आप माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव या माइनस हाफ, ओके, यहाँ पे पुट करेंगे तो ये आएगा minus one by eight and minus minus half that is plus half. So हमको ये दिख रहा है कि पूरी चीज़ पॉजिटिव है, ये term half minus one by eight is positive. तो हमें ये पता चलता है कि इस आ, वाले हिस्से में ये जो फंक्शन है ये पॉजिटिव है, ठीक है। तो अच्छी बात है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव लिख दिया हमने। ज़ीरो से वन के इंटरवल में आप ले लीजिए ज़ीरो पॉइंट फाइव ले लीजिए, तो यानी हाफ, हाफ का क्यूब किया तो वन बाई एट, और फिर माइनस हाफ तो माइनस हाफ तो बड़ा होता है तो ये नेगेटिव हो जाएगा। और ऐसे वन से टू के बीच में वन पॉइंट फाइव ले लीजिए तो वहाँ पे ये पॉजिटिव आ जाएगा ऑब्वियसली, वो चेक करके देख लेना आप खुद से। तो हमने क्या देखा, हमने इंटरवल बनाए और इंटरवल बनाने के बाद हमने देखा कि ये जो फंक्शन है वो कहीं कहीं पर नेगेटिव है, कहीं कहीं पर पॉजिटिव है। और वैसे ही एक मॉडुलस फंक्शन है तो मॉडुलस फंक्शन हर जगह पर पॉजिटिव ही होना चाहिए।
तो हमको क्या करना है? हमको ये करना है कि जहाँ जिस इंटरवल में ये पॉजिटिव है माइनस वन से लेकर ज़ीरो तक, उधर ये सेम अंदर वाली टर्म लिख देनी है और मॉडुलस साइन हटा देना है। तो मॉडुलस साइन क्यों हटा देना है? क्योंकि ये ऑलरेडी पॉजिटिव है, इसको पॉजिटिव बनाने के लिए मॉडुलस की आवश्यकता नहीं है, इसलिए यहाँ से मॉडुलस को हटा देना है। और जिन बच्चों को थोड़ा उतना ज़्यादा समझ नहीं आता मैथमेटिक्स, उनके लिए सीधी सी बात है, जहाँ पर ये पॉजिटिव है वहाँ पर जस्ट अंदर वाली टर्म पॉजिटिव करके लिख दो, ठीक है। और जहाँ पर ये नेगेटिव है वहाँ पर अंदर वाली टर्म लिखो और उसके आगे नेगेटिव लगा दो। और जहाँ पर ये पॉजिटिव है फिर से अंदर वाली टर्म सेम टू सेम लिखो और वो पॉजिटिव ही रहने दो। जहाँ नेगेटिव है उधर नेगेटिव क्यों लगाते हैं मैं बच्चों को समझा देता हूँ एक बार, बाकी तो याद रखना बड़ा आसान है। जहाँ नेगेटिव है उधर नेगेटिव लगा दो, मॉडुलस साइन यूज़ मत करो। तो ये इसलिए है क्योंकि ये term as a whole negative थी, पर क्योंकि ये मॉडुलस फंक्शन कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, तो इस नेगेटिव को पॉजिटिव बनाने के लिए इसके आगे नेगेटिव से मल्टीप्लाई किया जाता है जिसे पॉजिटिव बन जाए। ये इसका लॉजिक है। पर मैं फिर से कह रहा हूँ, जिसको लॉजिक समझ नहीं आ रहा एटलीस्ट क्वेश्चन तो करना आना चाहिए। तो करना क्या है, एक बार ये इंटरवल चेक कर लिए। अब जहाँ पे ये पॉजिटिव है तो ये पॉजिटिव लिख लेना है, जहाँ पे नेगेटिव है वहाँ पर नेगेटिव साइन के साथ लिख देना है, जहाँ पे पॉजिटिव है फिर वहाँ पे पॉजिटिव लिख देना है। वो आपको ये इंटरवल से पता चल ही जाता है। और टुकड़े कर देने, देखो माइनस वन से ज़ीरो, ज़ीरो से वन, वन से टू, तो ऐसे टुकड़े कर देना। और कोई कहे कि सर डायरेक्ट ही क्यों नहीं कर सकते, तो मॉडुलस फंक्शन का डायरेक्ट इंटीग्रेशन करना संभव नहीं है, क्योंकि कहीं पर वो कैसा बिहेव करता है, कहीं पर वो कैसा बिहेव करता है ना, तो उसको इंटीग्रेट करना संभव नहीं होता, इसलिए उसको सिंप्लीफाई किया जाता है और फिर उसको इंटीग्रेट किया जाता है। हर बार मॉडुलस फंक्शन को डायरेक्ट इंटीग्रेशन करना is not possible. And now everything else is you know already. X cube integration is x four by four,
कुछ तो भेजा है व्हाट्सएप में ग्रुप में तो वो उनको वापस भेजना है भर के प्रिंसिपल सर को।
किसको? तो एक्स क्यूब का हो गया x four by four, x का हो गया एक्स स्क्वायर बाय टू, और ये इंटीग्रेशन अपना नॉर्मली करके उसमें upper minus lower limit put करके फिर आपका आंसर आ जाएगा। मेन पॉइंट जो है वो ये है, ये समझ गए तो काफ़ी काम आसान हो जाएगा। एग्जाम्पल 31 पे आते हैं और क्वेश्चन को देखते ही जो माइंड में आता है वो है माइनस ए से ए वाली प्रॉपर्टी, और ये एक इवन फंक्शन है क्योंकि इसकी जो पावर है वो टू है, पावर टू है। तो जब ये इवन फंक्शन है तो आपको क्या करना होता है, टू आगे लिखना होता है। प्रॉपर्टी देख लीजिए अपनी एनसीईआरटी में ही, और नीचे ज़ीरो लगा देते हैं, ऊपर की लिमिट सेम रहती है और जो फंक्शन है वो भी सेम रहता है, साइन स्क्वायर एक्स।
ठीक है। और अब साइन स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन करते कैसे थे, इसके लिए आपको फर्स्ट एक्सरसाइज आनी चाहिए, फर्स्ट सेकेंड थर्ड ये सब बेसिक जो इंडेफिनिट की हैं। कल भी बताया था कॉस स्क्वायर एक्स को लिखते हैं one plus cos two x by two, integrate करते हैं। साइन स्क्वायर एक्स को लिखते हैं one minus cos two x by two. और अब उन बच्चों के लिए समस्या आनी शुरू हो जाएगी जिन बच्चों ने बेसिक्स नहीं किया हुआ है ना, उनको थोड़ी दिक्कत आनी शुरू हो जाएगी। तो कल भी हम इसी को डिस्कस कर रहे थे, इसी बात को। टू से टू कट जाएगा, लिमिट्स हैं ज़ीरो से लेकर पाई बाय फोर और वन का इंटीग्रेशन एक्स कॉस का साइन, वही पुरानी टेक्निक है, ठीक है। वन का इंटीग्रेशन एक्स कॉस का integration sine a x upon a, zero से पाई बाय फोर, लिमिट लगानी है, आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं एग्जाम्पल थर्टी टू पर। एक टाइम होता था जब बोर्ड में ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछते थे, सीबीएसई बोर्ड पर, अब बंद हो गया, अब तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटिव क्वेश्चन ही आता। तो इस क्वेश्चन को कैसे करना है, देखो पहले बेसिक आइडिया देखते हैं। बेसिक आइडिया ये है कि अगर मैं कॉस एक्स को टी पुट करूं तो sine x d x d t minus d t आ जाएगा, इतना मुझे पता है। अगर यहाँ एक्स नहीं होता तो ये क्वेश्चन बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन था। कॉस एक्स को टी पुट करके sine x d x minus d t आता और फिर यहाँ पे माइनस डी टी और नीचे वन प्लस टी स्क्वायर, और अब हम सुपर सिक्स लगाते और बाद में लिमिट पुट करते, जो पिछली दो एक्सरसाइज दो दिन हमने देखा है लिमिट पुट करना, और टेन इनवर्स टी का इंटीग्रेशन करके लिमिट पुट करके हमारा काम हो जाता। पर ये जो एक्स आ गया इसने काम को टफ बनाया है। तो पहला काम, अगर न्यूमरेटर में आपको एक्स मिल रहा है तो और आपको वो अड़चन पैदा कर रहा है क्वेश्चन में, तो पहले इस एक्स को हटाना हमको सीखना है कि ये एक्स हटेगा कैसे। तो इस एक्स को हटाने के लिए करना ये पड़ता है कि जो ओरिजिनल आपकी इक्वेशन है उसको तो हमने वन लिख दिया ओरिजिनल इंटीग्रल को, और फिर इसमें हमने ज़ीरो से ए वाली प्रॉपर्टी लगानी है। ज़ीरो से ए वाली प्रॉपर्टी जो मैंने कहा था कि सबसे ज़्यादा यूज़ होती है, और प्रॉपर्टी कहती है कि जहाँ पर भी x है क्वेश्चन में, जहाँ पर भी x है उस x की जगह आपको लिखना है a minus x. A ये अपर लिमिट होती है, तो जहाँ पर भी x है, जैसे यहाँ x है तो यहाँ लिखना है पाई माइनस एक्स, यहाँ पर x है इसको लिखना है पाई माइनस एक्स, नीचे x है उसमें भी लिखना है पाई माइनस एक्स, पाई इस केस में a है, ठीक है। अब तो ये pi minus x, sine pi minus x sine x होता है, तो इसलिए आपको यहाँ पे साइन एक्स दिख रहा होगा, ठीक है। और one plus cos pi minus x वैसे माइनस कॉस एक्स होता है, पर माइनस कॉस एक्स का स्क्वायर करेंगे तो प्लस ही हो जाएगा, तो स्क्वायर ने उसको नेगेटिव होने से बचा दिया, one plus cos square x हो गया, ठीक है। और ये वाला पाई माइनस एक्स तो एज इट इज, उसमें कोई चेंजेस नहीं हुए, ओके।
यहाँ तक I guess कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अब करना क्या है, इसको मैं सेकंड कह देता हूँ और थोड़ा सा मेरे तरीके और बुक के तरीके में थोड़ा डिफरेंस हो सकता है। तो जो ये फ़र्स्ट इक्वेशन है और ये जो सेकंड है, इसको ऐड कर देना है। तो होगा ये कि लेफ़्ट में जो आई प्लस आई है, इसके भी लेफ़्ट में आई है और इसके भी लेफ़्ट में आई है, दोनों ऐड होकर टू आई बन जाएँगे। और राइट साइड में क्या होगा, राइट साइड में इसका एक्स साइन एक्स था और इसका था pi sine x minus x sine x. Pi sine x sine x को मैं ऐसे ही लिख देता हूँ, माइनस एक्स साइन एक्स, ठीक है। तो जब इसका एक्स साइन एक्स इधर ऐड होगा तो x sine x minus x sine x से कट जाएगा और इधर सिर्फ पाई साइन एक्स बच जाएगा। इसलिए आप देख रहे होंगे यहाँ पर पाई है और न्यूमरेटर में साइन एक्स है। तो एक्स साइन एक्स से एक्स साइन एक्स कट गया और आपको एक्स से आपका पीछा छूट गया। और दोनों का डेनोमिनेटर सेम था तो डेनोमिनेटर की तो चिंता करने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से आपने न्यूमरेटर से एक्स को भगा दिया। और अब आपके पास तो आपका इसका तो प्लान आपका रेडी था, पाई कांस्टेंट है वो तो बाहर निकल गया, टू अपॉन में आ गया। तो इसका प्लान हमारे पास रेडी था कि कॉस एक्स को टी पुट करेंगे, फिर minus sine x d x d t आ जाएगा। लिमिट चेंज करनी आपको सिखाई है। जब x को आप ज़ीरो पुट करोगे यहाँ पर तो कॉस ज़ीरो टी हो जाएगा और t cos ज़ीरो के बराबर है और कॉस ज़ीरो की वैल्यू होती है वन, तो t की वैल्यू आ जाएगी वन, तो ये लोअर लिमिट तो वन हो गई, यही यहाँ पे लिखा हुआ है। और जब आप अपर वैल्यू पाई पुट करोगे इधर सब्सटीट्यूशन में तो cos pi is equal to t और कॉस पाई होता है माइनस वन, तो टी की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। तो जो आपकी लिमिट है वो क्या हो गई, लोअर लिमिट जहाँ पर x zero था उसकी जगह टी वन आ गया और जहाँ पर x पाई था उसकी जगह पर माइनस वन आ गया और साइन एक्स डी एक्स की जगह पर आपके पास आ जाएगा माइनस डी टी, ये वाला जो नेगेटिव है वो माइनस डी टी और कॉस एक्स की जगह टी, ये हम पहले भी कर चुके हैं ये सारी चीज़ें तो इंडेफिनिट में। और अब one upon one plus t square का integration tan inverse t, limit है ज़ीरो से लेकर वन तक और अपनी लिमिट सप्लाई कीजिए tan inverse one minus tan inverse zero, ये तो बेसिक्स है, ये आपका आंसर आ जाएगा। मेन बात है लिमिट अप्लाई कैसे करनी वो इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल थर्टी थ्री देख रहे हैं अभी हम, और एग्जाम्पल थर्टी थ्री में है साइन की power five x into cos की power four x d x, integration from minus one से one, minus one to one integration है। तो ये माइनस ए से ए वाला हो गया और ये पूरा ऑड फंक्शन है। क्यों ऑड फंक्शन है देख लेते हैं। अगर मैं साइन पाँच की पावर पाँच एक्स की जगह माइनस एक्स लिख दूँ और कॉस की पावर चार एक्स की जगह माइनस एक्स लिख दूँ तो कॉस में तो नेगेटिव एक्स पॉजिटिव हो जाता है, पर साइन का जो नेगेटिव है वो बाहर आ जाएगा और इसलिए पूरी चीज़ नेगेटिव हो जाएगी। और यही ऑड फंक्शन की डेफिनेशन है कि अगर आप x की जगह माइनस एक्स रखते हैं तो पूरा फंक्शन नेगेटिव हो जाता है, तो ये नेगेटिव हो गया। और जैसे ही हमें पता चला कि एक ऑड फंक्शन है तो प्रॉपर्टी सेवन लास्ट प्रॉपर्टी के हिसाब से पूरा इंटीग्रल ज़ीरो के बराबर हो जाएगा। काफ़ी आसान। एग्जाम्पल थर्टी फोर अब आपको ये बता दें, ये तो एक स्पेशल टाइप ही है। यहाँ पर पावर चार की जगह कोई भी पावर हो सकती है, कोई भी पावर, रूट भी हो सकता है, पावर थ्री बाई टू भी हो सकता है, पावर स्क्वायर भी हो सकता है, क्यूब भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो <clears throat> कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो कैसे करना है, पहली बात जो आपकी इंटीग्रल है उसको फर्स्ट कह दिया, फिर ज़ीरो से ए की प्रॉपर्टी लगानी है। ज़ीरो से ए की प्रॉपर्टी कहती है कि जहाँ पर x है उस x की जगह आपको a minus x put करना है, नीचे भी जहाँ x है उसकी जगह a minus x put करना है, इधर भी जहाँ x है उसकी जगह a minus x he put करना है, ठीक है। हर जगह जहाँ जहाँ x है उधर a minus x. अब a इसमें पाई बाई टू है तो sine ninety minus x, sine ninety minus x बन जाएगा कॉस एक्स, इधर भी sine ninety minus x cos बन जाएगा, cos ninety minus x sine बन जाएगा। तो इस तरीके से आपके पास एकदम ही नया कुछ आ जाएगा, ठीक है। और जो आपका मेन था ये फर्स्ट इक्वेशन और जो ये आप आपका सेकंड है, इन दोनों को ऐड कर देना है। तो लेफ्ट साइड में जब ऐड होगा तो i plus i two i बन जाएगा, और जब राइट साइड में ऐड होगा तो साइन की पावर फोर एक्स और कॉस की पावर फोर एक्स दोनों ऐड होकर हो जाएगा साइन की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर। और डेनोमिनेटर में जो है, डेनोमिनेटर तो सेम है, ये खास बात है, तो डेनोमिनेटर में कुछ करने की जरूरत नहीं है। Numerator sine four plus cos four हो गया। अब न्यूमरेटर से डेनोमिनेटर को काटोगे तो वन आ जाएगा, और वन का इंटीग्रेशन x होता है जीरो से लेकर पाई बाय टू तक, लिमिट लगाएंगे आंसर आ जाएगा। और ऐसे ही एग्जाम्पल थर्टी फाइव है, आप देखिए कहता है कि यहाँ पे एक प्रॉपर्टी ए प्लस बी वाली वो वाली लगेगी, पहले देख लेते हैं क्या है। तो क्वेश्चन में कहता है कि इंटीग्रेशन करना है पाई बाई सिक्स से लेकर पाई बाई थ्री तक, lower limit pi by six है, upper limit pi by three है। इंटीग्रेशन करना है one upon one plus root tan x का, और टेन को हमने लिखा साइन बाय कॉस, और एलसीएम लिया तो obviously one upon one plus साइन बाय कॉस का जब एलसीएम लोगे तो क्या होगा? एलसीएम लेने पर ये कॉस आ जाएगा इधर और फिर कॉस ऊपर तो cos upon cos plus sine हो जाएगा, जो कि काफ़ी सिंपल है समझने में। और अब इसमें ज़ीरो टू ए वाली प्रॉपर्टी तो लग ही नहीं सकती क्योंकि नीचे ज़ीरो है ही नहीं। तो इसमें नीचे भी एक प्रॉपर नीचे भी एक लिमिट है जो ज़ीरो नहीं है और ऊपर भी लिमिट है तो ए से बी की लिमिट है। और इसमें प्रॉपर्टी लगेगी वो वाली जिसमें हम प्रॉपर्टी थ्री I guess जिसमें x की जगह a plus b minus x put करते थे। तो जहाँ पर x है उसकी जगह पुट कर देंगे a plus b minus x यानी this plus this minus x right हाँ प्रॉपर्टी थ्री है करेक्ट और डिनोमिनेटर में भी जहाँ पर x है उसकी जगह पुट कर देंगे a plus b minus x okay और यहाँ पर भी x में भी a plus b minus x तो फ़ायदा क्या है? Pi by three sixty degree होता है pi by six ninety thirty degree होता है thirty plus sixty ninety degree हो गया और कॉस नाइन्टी माइनस एक्स हो जाएगा साइन एक्स और इधर भी हो जाएगा साइन एक्स और इधर हो जाएगा कॉस एक्स तो ये बन जाएगा। और फिर ये काफ़ी कुछ इससे पिछले वाले क्वेश्चन की तरह बन गया। तो इन दोनों को ऐड कर देंगे और root cos plus root sine numerator में बन जाएगा root cos plus root sine और डिनोमिनेटर में भी root cos plus root sine और ऊपर नीचे काटेंगे तो वन आ जाएगा, जैसे पिछले क्वेश्चन में आया था कट के वन। और फिर वन का इंटीग्रेशन करके सेम अपना आंसर निकाल सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। तो ये बड़ा ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया, मेरा फेवरेट है। अभी इसके बाद तो एक एक्सरसाइज ही होगी। हाँ ठीक है। तो क्या क्वेश्चन है? ज़ीरो से pi by two log sine x का इंटीग्रेशन करना है। काफ़ी कुछ सीखने को है इस क्वेश्चन में, इसलिए मेरा फेवरेट है। तो सबसे पहले जो भी आपको इंटीग्रेशन करना है उसको आई के इक्वल लिख दिया है। और अब इस पे प्रॉपर्टी फोर लगाई है, ज़ीरो से ए वाली, ज़ीरो से ए फ़ंक्शन वाली प्रॉपर्टी। तो जहाँ x है उसकी जगह a minus x हमको लिखना है, इसलिए sine pi by two minus x आपको दिख रहा होगा और sine pi by two minus x actually cos x होता है, तो लॉग कॉस एक्स हो गया ज़ीरो से लेकर पाई बाई टू तक लॉग कॉस एक्स। तो ये आपकी सेकंड और ये आपकी फर्स्ट इंटीग्रल की वैल्यू है, दोनों को ऐड कर दीजिए वन एंड टू। अभी तक आपने देखा जब भी प्रॉपर्टी फोर लगा रहे हैं हम ऐड कर रहे हैं, तो ये भी एक देखना है कि ऐड करके बेनिफिट है कि नहीं, ऐसे ही नहीं कि अंधाधुंध ऐड कर दिया, यहाँ बेनिफिट है। तो i plus आई जब ऐड करेंगे लेफ्ट में टू आई आ जाएगा और राइट में log sine x plus log cos x आ जाएगा। आगे तो log a plus log b, अभी पिछली क्लास में भी बहुत लॉग की प्रॉपर्टी देखी थी। Log a plus log b होता है log a into b, तो log sine x cos x हो गया। और यहाँ पर एक स्टेप किया है कि log to को ऐड किया है, log to को सब्ट्रैक्ट किया है, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी कर सकते थे कि आपके पास लॉग और साइन था और कॉस था। तो आप ऐसे भी कर सकते थे कि इसको टू से इंटू कर देते और टू से डिवाइड कर देते। और फिर हम कहते हैं कि लॉग ए बाई बी होता है log a minus log b तो two sine x cos x सभी जानते हैं कि two sine x cos x sine two x होता है। बेसिक ट्रिग्नोमेट्री कल भी मैंने ग्रुप में फार्मूले दिए थे, इसीलिए कि आपको एटलीस्ट याद करने को मटेरियल मिल गया। So log a by b हो गया log a log a means two sine x cos x की जगह साइन टू एक्स लिख दिया और माइनस लॉग बी तो घूम फिर के बात वही बनेगी, आप कैसे भी इसको कर सकते हैं। एनसीईआरटी में भी अच्छे से किया है, यहाँ पर भी हमने कर दिया है। तो ये आपके पास आ जाएगा, उसने पूछा है वाई अब y का जवाब आपको पता चली गया है। ये अगर इनके तरीके से करें तो log sine x cos x plus log two हो जाएगा log two sine x cos x क्योंकि log a plus log b होता है लॉग ए इंटू बी और log two sine x cos x log sine two x हो जाएगा और बाकी सब तो आपको दिख ही रहा है ईजी है। आगे बढ़ते हैं। तो जब आप इस स्टेज पे पहुँच गए तो इसका इंटीग्रेशन हमारे लिए प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि लॉग टू एक कांस्टेंट है और कांस्टेंट का इंटीग्रेशन आप सभी को आता है। कांस्टेंट यानी लॉग टू का इंटीग्रेशन होगा लॉग टू इंटू एक्स और इसको फिर ज़ीरो से पाई बाई टू तक लिमिट लगा देंगे। और फिर x का वैल्यू पहले पाई बाई टू पुट होगा, फिर माइनस ज़ीरो तो log two into pi by two basically इसका इंटीग्रेशन बन जाएगा, ठीक है? तो ये तो मुद्दा नहीं है, मुद्दा है ये। इसको कैसे करेंगे? तो करना ये है कि टू एक्स को टी पुट करना है, टू एक्स को टी पुट करना है। और जब आप टू एक्स को टी पुट करेंगे तो टू ऐसे का ऐसा एक्स का डेरिवेटिव डी एक्स टी का डेरिवेटिव डी टी तो काफ़ी आसान है ये तो। और जब लिमिट भी चेंज करनी है, जब x zero है तो t भी ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि two into zero is zero. और जब x pi by two put करेंगे तो two into pi by two is pi, so t pi हो जाएगा। तो x pi by two put करने पर टी पाई हो जाएगा। तो इससे आपको प्राप्त क्या हुआ? आपको ये प्राप्त हुआ कि इंटीग्रल में ज़ीरो से पाई आ गया और जहाँ टू एक्स था वहाँ टी आ गया और लॉग साइन टी बन गया। और डी एक्स की जगह हम लिख सकते हैं डी टी बाई टू, आपको क्लियरली दिख रहा होगा, तो इसलिए डी टी और बाई टू बाहर दिख रहा है आपको। और लॉग टू का इंटीग्रेशन तो मैंने बता ही दिया, pi by two log two, वो यहाँ पर आपको दिख ही रहा है। अभी स्टेज पे जाके थोड़ा सा आपको ये देखना है कि अब मुझे इसका इंटीग्रेशन करना है।
तो ज़ीरो से टू ए वाली प्रॉपर्टी मैं यहाँ पर लगाऊँगा। ज़ीरो से टू ए वाली प्रॉपर्टी यानी प्रॉपर्टी सिक्स। प्रॉपर्टी कहती है कि अगर ज़ीरो से टू ए फ़ंक्शन का इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो आप एक बार चेक कर लीजिए, अगर इस फ़ंक्शन में two a minus x put करके या two a minus t put करके ये खुद ही के बराबर आ जाएगा, अगर ये खुद ही के बराबर आ जाता है तो आगे टू आ जाएगा और ऊपर की लिमिट आधी हो जाएगी, और अगर ये खुद के नेगेटिव के बराबर आएगा तो इस पूरे का आंसर ज़ीरो हो जाएगा। तो अब आप देख लीजिए, लॉग साइन टी में अगर मैं टी की जगह पाई माइनस टी पुट कर दूँ, लॉग साइन टी में अगर मैं टी की जगह पाई माइनस टी पुट कर दूँ तो क्या होगा? साइन को मैंने बस एस से डिनोट किया है, तो साइन पाई माइनस टी तो साइन टी होता है खुद, तो यानी कि log sine pi minus t खुद साइन टी के ही बराबर है, तो ये लॉग साइन टी के ही इक्वल आ जाएगा खुद के, यहाँ पर भी किया हुआ है बुक में। ये sine pi minus t sine t के ही बराबर होता है, इसलिए log sine pi minus t भी लॉग साइन टी के ही बराबर होगा। तो प्रॉपर्टी कहती है कि अगर आप ऐसा करने पे सेम आता है तो आप ऊपर वाली लिमिट आधी कर दीजिए और आगे टू लगा दीजिए। तो अपॉन में तो एक टू पहले से ही था और एक ये जो टू आया ये प्रॉपर्टी की वजह से आया। तो एक बार फिर से प्रॉपर्टी देख लीजिएगा, प्रॉपर्टी नंबर सिक्स कहती है कि ज़ीरो से टू ए फ़ंक्शन का इंटीग्रेशन करना है तो ऊपर वाली लिमिट हो, जा, हो जाती है आधी, आगे आ जाता है टू और ये बाकी सारा ऐसे कैसा। अच्छा, ये हो तो गया, पर किया क्यों? किया इसलिए क्योंकि ये जो आपको मिला है यही आपका ओरिजिनल क्वेश्चन था। ये देखिए सेम है, बस x की जगह t है और यहाँ पर हमारी हेल्प करने के लिए आती है प्रॉपर्टी ज़ीरो। प्रॉपर्टी ज़ीरो कहती है यहाँ पर x हो चाहे t हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, तो इसका मतलब ये है कि हम इसकी जगह t की जगह x भी लिख सकते हैं, प्रॉपर्टी ज़ीरो। और ये तो था ही एज इट इज़, और ये इक्वल है टू आई के। देखिए कितनी सारी प्रॉपर्टीज़ लग रही हैं एक के बाद एक, और इसीलिए क्वेश्चन इतना खास है। और यही चीज़ थी जिसको हमने शुरू में आई का नाम दिया था, एक बार फिर से याद दिला देते हैं आपको। ये देखिए इसी को हमने आई बोला था। तो हम वापस आएँगे और यहाँ पर लॉग साइन एक्स की जगह आई लिख देंगे, तो आई को उधर ले जाएँगे तो टू आई माइनस आई, तो two i minus i i रह जाएगा और राइट में बच जाएगा minus pi by two minus pi by two log two. तो ये इसका सॉल्यूशन है और एक बार करने से तो नहीं आने वाला, इसके लिए तो लगता है टाइम, टाइम लगता है इसको सीखने में। तो आज इतना ही पढ़ेंगे।